नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ एक motivational video लेके जुड़ चुका हूं। नाम में ही सर आपको जो दिखाई दे रहा है motivation, but believe me, trust me, अगर आप इस वीडियो के साथ जुड़ चुके हो तो पर्पस यही है कि सर इच्छा बहुत है पढ़ने की, बट ना पता नहीं दिन आ रहा है दिन जा रहा है और पढ़ाई नहीं हो रही है। सिर्फ एक चीज हो रही है at the end of the day, सिर्फ गिल्ट रह रही कि हमने आज का दिन वेस्ट क्यों कर दिया। बहुत सारी बातें इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। सर मुझे पता है कि इंटरनल motivation सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट बहुत बार आंखें खोलने के लिए कोई एक पर्सन चाहिए बताने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए। हमारे बच्चों में वो पोटेंशियल है कि वो करिश्मा अजूबा करके दिखा सकते हैं। और दोस्तों मुझे आप पे भरोसा है, सिर्फ बात यही है कि आपको वो गाइडेंस, आपको रास्ता, आपको वो कहने वाला हमेशा चाहिए कि भाई तुम आगे बढ़ो, रास्ता आसान होगा, तुम कर जाओगे और तुमसे हो पाएगा। और ये चीज अगर कोई प्रूव करके बता दे, ये चीज कैसे की जा सकती है अगर ये बता दे, तो बात ही खत्म हो जाती है। सर आप ये देखो कि हर पर्सन के पास 24 आवर्स है, लेकिन बहुत लोग उस 24 आवर्स का सही से इस्तेमाल नहीं कर पाते, टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, वो उलझ जाते इस चक्कर में कि सर हमसे तो हो ही नहीं रहा, पता नहीं क्या। वो अलग-अलग रास्ते अपनाते हैं, शॉर्टकट्स अपनाते हैं और रिजल्ट बहुत ज्यादा बुरा होता है। सर आप लोग पीछे देख रहे हो, एक कोट पढ़ रहे हो, suffer the pain of discipline और suffer the pain of regret. या तो आप उस दर्द को अब सह लो कि पढ़ाई नहीं हो रही है, या पढ़ेंगे तो हमारे दोस्त छूट जाएंगे, एंजॉयमेंट छूट जाएगा, अभी नवरात्र चल रही है, दिवाली आएगी, दशहरा, सब चीजें सर फेस्टिवल से भरा हुआ, भरे हुए मंथ्स है। हम इंडिया में रहते हैं, हम जिस कल्चर को फॉलो करते हैं सर, वहां पे कभी ना कभी आप लोगों को हर मंथ में कुछ ना कुछ मिल जाएगा डिस्ट्रैक्शन के लिए। सर मैं एक चीज कहता हूं कि सन्यासी बनिए पढ़ने के वक्त। और दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज की इस वीडियो का। अब आप कहोगे सर सन्यास की बात कर रहे हो, चलो वीडियो बंद करते हैं, आगे भाई हम गलत चीज बता रहे हैं सर, तो अभी रुक जाना चाहिए। और जो बोलेगा कुछ तो अलग लग रहा है सर, देखते हैं क्या है। दोस्तों जिस कोर्स में आप हो, जितना भी कम टाइम रह गया है, दो ही ऑप्शन आपके पास है, एक तो गिव अप कर दो, एक तो वो कहा जाता है ना कि लड़के मरना कभी भी अच्छा है सर। बहुत सारे बच्चों ने अपने बोलते ना कि सेल्फ कॉन्फिडेंस को ही खो दिया है, और 10 लोग उसको बाहर को बोलेगा बेटा तू कर कर कर, वो क्या करेगा उसको ही नहीं पता, उसको पता ही नहीं क्यों करना है।
सन्यासी बनना मतलब क्या सर? आजकल जो हम लोग मोबाइल पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं सर, आप खुद सोचिए कितना स्क्रीन टाइम ज्यादा है हमारा। और आप खुद सोचिए, एक बार उस मोबाइल को हाथ में ले लिया, थोड़ा Instagram पे चले गए, कितना रील्स में कम से कम 20-25 मिनट या उससे भी ज्यादा टाइम आराम से निकल जाता है। सोने से पहले हमें फोन चाहिए, उठने के बाद सबसे पहले हमें फोन चाहिए। तो हमारा प्लानिंग सर, क्योंकि खुद के सोचने के लिए हमें वक्त नहीं मिल रहा है, because हमें थोड़ा फ्री टाइम मिल रहा है, हम फोन ले रहे हैं और उसमें लगे पड़े, हम दुनिया को देख रहे हैं, अरे हाँ इसने ये किया, उसने वो किया। तो आप खुद के लिए कब सोचोगे? सन्यासी बनो मतलब क्या सर? जिस हिसाब से सर एक सन्यासी पूरे मोह माया से दूर हो जाता है, मेरे दोस्त तो 3 महीने सिर्फ आप भूल जाओ कि आपके दम पे दुनिया चल रही है, आप भूल जाओ कि आप इस दुनिया में एग्जिस्ट कर रहे हो, अपना पूरा 100% 1000% कंसंट्रेशन उस चीज पे लगा दो जिसके लिए आप इस दुनिया में आए हो। आप boardexam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, आप CA exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, मुझे नहीं पता आप क्या कर रहे हो, लेकिन आप पढ़ाई अगर कर रहे हो और कम से कम टाइम अगर बचा है तो सर सब चीजें लेके तो आप सब कुछ नहीं कर सकते। कहीं ना कहीं 19-20 होगा, क्योंकि हम इतना मल्टीटास्किंग मल्टी टैलेंटेड तो नहीं है सर। हमें फ्रेंड्स के मन भी संभालने हैं, हमें हमारे बहुत क्लोज वन के मन को भी संभालना है, हमें हम उसको बुरा लगा नहीं लगना चाहिए ये भी देखना है, हमें साथ में अरे इतनी से छोटे से दिमाग पे हजार एक्सपेक्टेशन रखोगे तो क्या पढ़ पाओगे सर। 3 महीने तुम अगर अपने आप को अगर आइसोलेट कर लेते हो, कोविड में 2 साल हम अलग थे सर, बोलो यस और नो, और अगर हम 2 साल अलग थे तो क्या ही सीखा था हमने? यही तो सीखा था कि चीजों को आप समझिए कि आप लोग जितना कंट्रोल सेल्फ मतलब खुद पे रखोगे उतना ही आपको बेनिफिट है सर, नहीं तो सर छोड़ दो, सारी बातें वेस्ट है। 3 साल हम कोविड में रहे अकेले, क्यों सर? पता नहीं, रह गए सर, सब रह रहे थे, हम भी अकेले रह गए। और पढ़ाई के लिए बोलो तो वो नहीं हो पाएगा दोस्तों, बिल्कुल ही आप लोग गलत स्टेज पे जा रहे हो और एक बार ये टाइम निकल गया, बाद में पछताने से अलावा कुछ ऑप्शन बचेगा भी नहीं। ट्रस्ट मी, सबको पढ़ने को टाइम नहीं मिलता। अगर आपको मिल रहा है, आप लकी बच्चों में से हो कि आपको पढ़ने को टाइम मिल रहा है, लेकिन क्योंकि आपके पेरेंट्स जितना मेहनत कर रहे हैं, जितने आपसे उम्मीदें लगा के बैठे हैं ना, मतलब उन, उन, उन वो लोग ना सर, मतलब वो जो 2 इंसान हैं आपके ज़िंदगी के, वो सबसे ज़्यादा ना सबसे इम्पॉर्टेंट लोग हैं। वो अपने एक्सपेक्टेशन को, अपने उम्मीदों को, अपने, अ, फीलिंग्स को, मतलब अपने बोलते हैं ना कि उन, मतलब अपने जैसे है ना, जैसे तुम्हारी इच्छा है कि हमारे ड्रीम्स है सर, हमको ये करना था वो करना है, क्या उनके ड्रीम्स नहीं रह रहेंगे? आज मैं देखता हूँ कि हज़ारों लाखों रुपए फीस भर रहे हैं और बच्चा बोलता है सर मेरे को तो motivation ही नहीं मिल रहा है, सर मेरी तो पढ़ाई नहीं हो रही है।
अरे अपने पिताजी को देखिए, अपनी मम्मी को देखिए, दिन भर वो काम करते हैं ना, तब जाके आप लोग दो वक्त का खाना खा पाते हो और अच्छे घर में उस छत के नीचे सो पाते हो। तुम्हें नहीं पता कि कितना वो दर्द सह रहे हैं तुम्हारे इस पढ़ाई के लिए। और हमें सर एक बात बता दूं, आप पीछे इस इमेज को देखिए, एक सोल्जर सर सोल्जर बनने के लिए दिन में बहुत सारे किलोमीटर का रनिंग कर लेता है, फिजिकल एक्सरसाइज उसकी बहुत स्ट्रांग होती है, देश के लिए कुछ करना चाहता है। हमें ऑब्जेक्टिव ही नहीं किसके लिए क्या पढ़ना है। सर ये बंदा गोल्ड मेडल मिला, पूरी दुनिया उसे जान रही है, वाह वाह कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे क्या स्ट्रगल इन्होंने किया हमें पता है। आइसोलेशन में ये भी रहे, इनका फोन, इंस्टा, स्नैपचैट, व्हाट्सअप सब बंद था सर। खुद प्रैक्टिस, खुद को इंप्रूवमेंट, खुद का प्रैक्टिस, खुद का इंप्रूवमेंट, हर दिन खुद को थोड़ा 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 बनाया, तब जाके देश, तब जाके दिन आया कि वो लोग कुछ कर पाए। सर आप कॉमर्स में हो, साइंस में हो, आर्ट्स में हो, मुझे नहीं पता, सिर्फ मैं ये चाह, ये जानता हूँ कि हम इंसान में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है अगर हम खुद डिसाइड करें तो। मैं कितना भी बोल लूँ, मैं कितना भी motivation दे दूँ, कोई किधर से भी आ जाए, कोई फलाना ढेकना, तुमको हजार चीज़ें बताएंगे, मेरे भाई खुद आईने के सामने खड़े रहे और खुद पूछ खुद से कि मैं क्या कर रहा हूँ और जो कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ क्या। अगर आंसर ना मिल गया ना खुद को, और आंखों से को आईने में अगर आंखें नहीं मिला पाए ना खुद से, समझ जाना कि अब बदलने की बारी है, अब कुछ कर दिखाने की बारी है। और बहुत हुआ सर, जो लोग आपको कम समझ रहे हैं, जो लोग आपको कम समझते हो, आपके क्लास वाले हो या कोई भी हो, और मैं तो बोलता हूँ कि जुबान से नहीं अपने एक्शन से बोलिए, और बोलना ही पड़ेगा। दोस्तों ज़्यादा बातें मैं वैसे नहीं करता, और मुझे पता है कि आप जो भी चीज़ें कर रहे हो, जैसे भी कर रहे हो, आपको ही पता है कि हम हमारे पेरेंट्स को सर एक अच्छी ज़िंदगी देना चाहते हैं। हम हमारे पेरेंट्स के जो ड्रीम उनके उन्होंने कंप्लीट नहीं किए या उनसे कंप्लीट नहीं हो पाए, वो हम पूरा करेंगे सर, है ना। अगर मेरे पेरेंट्स ज़िंदगी भर एक बाहर रेंट के घर पे रहे हैं तो मैं उनको खुद का घर लेके दूंगा। सर मेरे पेरेंट्स दिन भर मजदूरी करते हैं, मैं उनको आराम की ज़िंदगी दूंगा। सर मेरे पेरेंट्स अच्छा है, मतलब सब कुछ है सर, लेकिन ना जब दस लोगों में रहते हैं तो मतलब मेरा रिजल्ट या मेरी पढ़ाई देख के उनका मतलब सर झुक जाता है, मेरा बच्चा कुछ नहीं करता। हमारी वजह से ये नहीं होना चाहिए सर। बस आईने के सामने खड़े रहिए, उस शख्स को जो आईने में आपके सामने खड़ा है ना, वो आपका सही दोस्त है और वही आपका दुश्मन भी है। अब आप सिलेक्ट कीजिए आपको किसके साथ रहना है। आप अच्छे हो तो अच्छे बनिए, बहुत कम टाइम है सर, और कुछ कर दिखाइए।
एक ज़िंदगी, एक चांस, एक मौका, और याद रखो एक बार ये पढ़ने का टाइम चला गया और एक बार तुम कमाने लग गए, काम करने लग गए, कोई तुमको बोलेगा नहीं एक जगह पे बैठ और पढ़ाई कर, एक जगह पे बैठ और पढ़ाई कर, एक जगह पे बैठ और पढ़ाई कर। नहीं सर, पढ़ाई जी जितना मैं कहता हूँ ना, पढ़ने जितना इम्पोर्टेंट, पढ़ने जितना सुकून कहीं पे भी नहीं होगा। बाकी आप जाओ कमाने, एक वर्कर को जो घर बनाने वाले होते हैं ना, कभी देखिए उनकी मेहनत सर, दो दो दस दस बीस बीस ईंटें जब एक औरत चार चार फ्लोर पे चढ़ के लेके जाती है, दिन में से पचास सौ ट्रिप्स करती है, तब शाम का पाँच सौ रुपया मिलता है सर, उनके घर का खाना बनता है। आपके डैडी जहाँ पे काम करते हैं, अगर वो आठ घंटे खड़े रह के उस जॉब पे काम कर रहे हैं ना, तब जाके आपके घर में पैसे आ रहे हैं। आपको क्या करना है, एक जगह पे बैठ के पढ़ना है, आप नहीं पढ़ पा रहे हो, बहुत दिल से बात कर रहा हूँ, और बात इधर लगेगी तो ही बात बनेगी सर, सिंपल सी बात है। आप अगर एंड तक आए हो तो आपको पता चल रहा है, इनिशियली मैंने बात की, लेकिन ये यही बात है जिसकी वजह से motivation मिलता है सर, क्योंकि वो आप पे घमंड करे ऐसा कुछ काम करो सर। उन्होंने बोलना चाहिए कि ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी है, बस। और उसके लिए आपको छोटे छोटे गोल अचीव करने, बहुत ज़्यादा नहीं। आपका next exam is your goal कि यहाँ पे अच्छा करो सर, हमारे पेरेंट्स को प्राउड फील कराएंगे। और कुछ बोलूँगा नहीं, मुझे आप पे भरोसा है दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें लेके आऊँगा आपके लिए, बट आप ट्रस्ट रखिए और चीज़ों को कंप्लीट कीजिए। जहाँ आप रुकोगे वहाँ मैं खड़ा हूँ आपके लिए, ठीक है। चलो, thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Amol Kasar's कॉमर्स एकेडमी को और करें अपने eleventh twelfth C A C S C M A का सपना साकार। Download the app now.